हेलो एवरीवन, राधे राधे, जय सिया राम। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि आप आंवला नवमी पर आंवला की पूजा कैसे कर सकते हैं, किन बातों को आपको विशेष रूप से करना चाहिए और कौन सी ऐसी गलतियां हैं जिन्हें करने से आपको बचना चाहिए आंवला नवमी वाले दिन। और आंवला नवमी वाले दिन आंवले से दीप बना के आंवला दीपदान किए जाते हैं, तो वो आप कैसे बना सकते हैं, कब कहाँ कैसे इन्हें दान करना चाहिए, क्यों दान करना चाहिए और दीप दान करने के बाद जो आंवला बच जाते हैं दिए उनका क्या करना चाहिए। वीडियो ऑलरेडी चैनल पे आ चुकी है, उसे भी जरूर देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं आंवला नवमी वाले दिन आपको आंवला की पूजा कैसे करनी चाहिए। तो देखिए, अगर हो सके तो आप आंवला के वृक्ष की पूजा कीजिएगा, बाहर कहीं मंदिर वगैरह में जाके, उसका फल और अधिक होके मिलता है। नहीं तो अगर आपके घर पे ही पेड़ है, छोटा कोई गमला वगैरह है, तो आप उसकी भी पूजा कर सकते हैं। और अगर ऐसा भी कुछ नहीं है और बाहर भी नहीं जा सकते तो आप भगवान विष्णु की पूजा भी कर सकते हैं। तो देखिए, जहां भी आप पूजन कर रहे हो, चाहे तो आप अपने घर में गमले की पूजा कर रहे हो, चाहे फिर मंदिर में जाके पूजा करें, सबसे पहले आप वहां पे अच्छे से साफ सफाई कर लीजिएगा। उसके बाद आप चौक पूर लीजिएगा। तो देखिए, आप रंगोली बना सकते हैं, इस तरह से आटे से बना लें, चाहे तो हल्दी से बना सकते हैं या फिर रंगोली वाले कलर से बना सकते हैं। क्योंकि देखिए, जब भी आप कोई चौक वगैरह पूरते हैं, इस तरह से रंगोली बनाते हैं, तो भगवान आकर्षित होते हैं और वो आपकी पूजा में बहुत ही यूं कह लीजिए खुश मन से उपस्थित होते हैं। तो भगवान को रिझाने के लिए इस तरह से जो है अपना घर वगैरह आंगन सजा के आप जब पूजन करते हैं तो आप देखेंगे आपको भी अच्छा लगेगा, आपके मन को भी संतुष्टि होती है, साथ ही में भगवान भी बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं कि उनका आदर सत्कार बहुत अच्छे भाव से किया हुआ है। तो जैसा भी आपको आता है, देखिए मुझे बहुत अच्छा डिज़ाइन नहीं आता तो मैं तो सिंपल सादा सा इस तरह से चौक पूर रही हूँ। आपको जैसा अच्छा सा डिज़ाइन आता हो आप अच्छे से रंगोली बना लें, नहीं तो केवल आप एक स्वास्तिक भी बना सकते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे ये चौक पूर लिया है। उसके बाद मेरे पास ये आंवले का गमला है, तो मैं ये इसके ऊपर रख लूँगी इस तरह से। आप चाहें तो गेरू से भी लीप सकते हैं, अच्छे से चौक लगा सकते हैं या गाय के गोबर से लीप सकते हैं। और अब हम अपनी पूजा कर लेंगे। तो देखिए, पूजा के लिए हमें आंवले चाहिए होंगे, हल्दी, रोली, घी का दीपक चाहिए, कुछ फल वगैरह चाहिए। साथ ही में देखिए यहाँ पे भोग लगाने के लिए पताशे लिए हैं। आप कोई मिठाई भी ले सकते हैं, साथ ही में कोई ब्लाउज पीस या साड़ी ले लें, नहीं तो रुमाल भी ले सकते हैं आप चढ़ाने के लिए। एक लोटा जल ले लें और कलावा ले लें। सबसे पहले हम अपने गमले को या पेड़ को इस तरह से सींच देंगे। तो देखिए, यहाँ मेरा छोटा सा गमला है तो मैंने थोड़ा सा ही जल डाला है। अगर आपका बड़ा पेड़ हो तो अच्छे से एक लोटा भर के सींच दें उसे। उसके बाद हम तिलक कर देंगे। तो सर्वप्रथम हल्दी से तिलक किया है, चंदन से कर दीजिए, उसके बाद रोली से हम इस तरह से तिलक कर देंगे।
थोड़े से तिल चढ़ा देंगे और अपने गमले पे आप चाहें तो 108 टिक्की भी कर सकते हैं, नहीं तो केवल आठ ज़रूर कर दें। आठ या कई जगह पे नौ भी करते हैं। हल्दी से भी कर दें, साथ ही में आप रोली से भी कर दें। उसके बाद हम फूल अर्पित कर देंगे। ऐसा माना जाता है कि कार्तिक मास में आंवला नवमी वाले दिन साक्षात भगवान विष्णु का वास होता है आंवला के वृक्ष में, और जहां भगवान विष्णु हैं वहीं पर माता लक्ष्मी हैं। तो आज के दिन आप ज़रूर से आंवले के वृक्ष का पूजन करें। उसके बाद हम फल चढ़ा देंगे। तो देखिए केले मिल जाएं तो अत्युत्तम है, नहीं तो जो भी आपको सीजनल फ्रूट मिलते हैं कोई भी फल वगैरह चढ़ा दें, भोग लगा दें अच्छे से। उसी के साथ हम मिठाई का भोग लगा देंगे, पताशों का लगा सकते हैं या कोई आप मिठाई बर्फ़ी वगैरह लड्डू वगैरह का भोग लगा सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे वस्त्र रूपी कलावा अर्पण कर देंगे और अगर आपके पास जनेऊ हो तो आप जनेऊ भी अर्पण कर दें भगवान विष्णु को। साथ ही में देखिए हम माता लक्ष्मी के लिए इधर जो है साड़ी चढ़ा सकते हैं या ब्लाउज पीस रख दें, नहीं तो इस तरह का हैंकी रख सकते हैं आप। और पीले रंग का चढ़ाएं तो अच्छा है, नहीं तो आप लाल भी चढ़ा सकते हैं। तो जो भी आप कपड़ा चढ़ाना चाहें इस तरह से वो रख देंगे। साथ ही में कुछ दक्षिणा रख देंगे ताकि अगर कोई भी त्रुटि रह गई हो हमारी पूजा में तो दक्षिणा उसे पूर्ण कर दें। तो देखिए आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा जितनी चाहें उतनी दक्षिणा रख दें। उसके बाद हम अपना दिया जोड़ लेंगे। हो सके तो आप देसी घी का दिया जोड़ें, नहीं तो जैसा आपका सामर्थ्य है तिल के तेल का, सरसों के तेल का आप वो जोड़ सकते हैं। और अगर आप पूरे साल भर के तीन सौ पैंसठ बाती वाला दिया आंवला के निमित्त दान करना चाहते हैं तो आंवला नवमी वाले दिन आप कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा रहता है। और आप तीन सौ पैंसठ बाती वाला दिया कैसे बना सकते हैं, उसे दान कहाँ कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, उस पर भी पूरी डिटेल में वीडियो चैनल पे आ चुकी है, तो आप एक बार उसे भी चेक ज़रूर कीजिएगा। और कार्तिक मास से रिलेटेड सभी वीडियोस आपको चैनल पे मिल जाएंगी, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो देखिए इस तरह से हमने अपना दिया जोड़ दिया है। उसके बाद देखिए आप आंवला की परिक्रमा करेंगे। तो देखिए 108 परिक्रमा आप कर सकें तो बहुत ही उत्तम है, नहीं तो आप केवल आठ परिक्रमा तो ज़रूर से करें। और परिक्रमा करने के लिए आप आंवला ले लीजिएगा। इस तरह से हम एक एक आंवला अर्पण करते रहेंगे और एक परिक्रमा करते रहेंगे। इससे जो है आप अपना मंत्र भी बोल सकते हैं, आपका ध्यान भी नहीं बटेगा और आपको गिनती का जो है हिसाब भी नहीं रखना पड़ेगा। तो देखिए एक आंवला मैंने रख दिया है और फिर एक परिक्रमा कर ली। इसी तरह दूसरा रख के दूसरी परिक्रमा कर लेंगे। तो इस दिन जो है आंवला के वृक्ष की परिक्रमा भी लगाई जाती है। और जैसा कि मैंने बताया आप चाहें तो 108 परिक्रमा कर सकते हैं, इकतीस कर लें, इक्कीस कर लें, ग्यारह कर लें, लेकिन कम से कम आप आठ परिक्रमा तो ज़रूर करें। और परिक्रमा करते वक्त आप भगवान विष्णु का कोई भी मंत्र जाप कर सकते हैं। हरि राम हरि राम कह के भी आप जो है माला फेर सकते हैं। तो आप किसी भी तरह का जाप कर लें, इस तरह से माला फेर दें। उसके बाद यहीं पर बैठकर हमें आंवला की कथा सुननी है। तो देखिए आंवला नवमी वाले दिन आंवला की कथा सुनने का भी विशेष महत्व होता है। तो यहीं पर बैठेंगे हम, हाथ में कुछ दाने ले लेंगे और आंवला नवमी की कथा सुन लेंगे। कथा का वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगा, उसे भी देख लीजिएगा। अगर मैं इसी में कथा भी सुनाऊंगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो उसका मैंने एक सेपरेट वीडियो बना दिया है, आपको लिंक मिल जाएगा, आप उसे भी ज़रूर देखिएगा।
उसके बाद हम प्रेम पूर्वक आरती कर लेंगे। तो इस तरह से आप बहुत ही सरल तरीके से आंवला नवमी को आंवला का पूजन कर सकते हैं। घर पर भी आप इसी तरह से पूजन कर सकते हैं और अगर आप मंदिर में जाके कहीं वृक्ष पे नीचे बैठ के पूजा करना चाहते हैं तब भी आप इसी तरह से पूजन कर सकते हैं। विधि सेम ही रहेगी। अब बात कर लेते हैं कि आपको किन चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं करना है। तो देखिए, आंवला नवमी वाले दिन आपको आंवला के पेड़ से आंवले नहीं तोड़ने हैं, बहुत ज़्यादा दोष लगता है। साथ ही में देखिए, इस दिन आंवला का सेवन भी नहीं किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि आंवला नवमी वाले दिन आंवला का सेवन नहीं करना चाहिए, तो आप आंवला का सेवन ना करें इस दिन। आंवला दान ज़रूर किए जाते हैं इस दिन, तो आप ज़रूर से करें। और साथ ही में जो भी आपने ये सामग्री चढ़ाई है, ये या तो आप किसी मंदिर में दान करके आ सकते हैं या फिर ये आप जो है किसी भी गरीब को, ब्राह्मण को कहीं दान दे सकते हैं। ये दक्षिणा भी आप जो है किसी गरीब को दान दे दें, और या फिर कोई भी नहीं है ऐसा आसपास तो फिर आप किसी भी बड़े जनों को ये सभी चीज़ें दान दे सकते हैं। और इस तरह से बहुत ही सरल तरीके से आप आंवला नवमी का पूजन कर सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, चैनल अच्छा लग रहा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल पर बने रहें और कमेंट बॉक्स में जय सिया राम लिखना बिल्कुल ना भूलें। जय सिया राम, राधे राधे।